हल्क वर्सिस ग्रेट एप उजारू कौन जीतेगा तो पहले बात करते हैं ग्रेट एप उजारू की तो ये चांद को देखकर अपना रूप बदलता है और जो सहीन इसमें बदलता है उसकी ताकत बहुत ज़ादा बढ़ जाती है और वो Great Ape में तबदील हो जाता है और उसमें वो पूरी तरह से जानवर बन जाता है अपनी सारी सेंस को लूज कर देता है पर ट्रेनिंग से वो इसे कंट्रोल कर सकता है जैसे विजीटा ने किया था और ये करीब 50 फुट लंबा हो जाता है और वहीं दूसरी तरफ हल्क जो गुसा या चोट लगने से इंसान से हल्क बन जाता है जिसकी आईक्यू बस हल्क स्मेश है और मैं यहां हल्क की बात कर रहा हूं ना कि प्रोफेसर हल्क की इसके पास सूपर हुमन स्ट्रेंथ, स्पीड और स्टैमिना है और जितना जादा ये गुसा होता है उतनी ही इसकी पावर बढ़ती है और इसकी हाइट ट्रांसफर्म होने के बाद साथ से आठ फूट हो जाती है तो आपको क्या लगता है इन में से कौन जीतेगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं